दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि phonepe एप्लीकेशन से train ticket book कैसे कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको भी ट्रेन का ticket book करना है तो गाइस आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप phonepe एप्लीकेशन से अपने लिए train ticket आप कैसे book कर सकते हो। तो गाइस अगर आप भी जानना चाहते हो तो आज के इस वीडियो में आपको जो है कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस phonepe से train ticket book करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में phonepe एप्लीकेशन को ओपन करना है। जैसे ही आप अपने मोबाइल में phonepe एप्लीकेशन ओपन करोगे, इसके बाद गाइस नीचे की ओर आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पर नीचे की ओर आपको जो है आप देख सकते हो यहाँ पर नीचे की ओर स्क्रॉल करने पर यहाँ पर आपको जो है ट्रैवल बुकिंग का आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको सिंपली ट्रैवल बुकिंग में आपको जो है ट्रेन्स का ऑप्शन शो करा है। तो सिंपली गाइस आपको ट्रेन्स ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप इस ऑप्शन पर क्लिक करोगे, इसके बाद कुछ टाइम वेट करना और यहाँ पर कंफर्म ticket की यहाँ पर जो है एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी। सो यहाँ पर अब यहाँ पर आपको अपनी डिटेल्स फिल करनी है। जहाँ से आप जर्नी स्टार्ट करना चाहते हो वहाँ पर गाइस फ्रॉम में गाइस यहाँ पर इस ऑप्शन फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद जहाँ पर आप जो है जहाँ से जिस स्टेशन से आप जो है ticket book करना चाहते हो, अपनी जर्नी स्टार्ट करना चाहते हो, यहाँ पर आपको उस स्टेशन को सिलेक्ट कर लेना। तो फिलहाल गाइस यहाँ पर मैं जो है अहमदाबाद से सूरत के लिए यहाँ पर जो है ticket book करना चाहता हूँ, तो यहाँ से मैं जो है फ्रॉम में मैं यहाँ पर जो है अहमदाबाद यहाँ पर जंक्शन टाइप कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग जहाँ से आप जर्नी स्टार्ट करना चाहते हो यहाँ पर आप जो है फ्रॉम में उस स्टेशन को आप टाइप कर सकते हो। इसके बाद गाइस आप जो है टू में यहाँ पर आप जो है जहाँ तक जाना चाहते हो सिंपली यहाँ पर उस सिटी उस जंक्शन को यहाँ पर आप सर्च कर सकते हो। तो फिलहाल यहाँ पर मैं जो है सूरत जंक्शन यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद गाइस नीचे की ओर आपको जो इस तरीके से यहाँ पर फ्रॉम और टू में इस तरीके से आपको जो है जहाँ से जर्नी स्टार्ट करनी है फर्स्ट वाले ऑप्शन में आपको जो उस सिटी उस स्टेशन को यहाँ पर आपको डालना है। इसके बाद सेकेंड वाले ऑप्शन में जहाँ तक आपको जाना है सिंपली उस वाले स्टेशन को यहाँ पर आपको डाल देना है। और इसके बाद यहाँ पर डेट शो करिए, किस डेट पर आपको जो है अपनी जर्नी करना चाहते हो, किस डेट पर आप सफ़र करना चाहते हो, यहाँ पर आपको अपना डेट चूज़ कर लेना है। यहाँ पर जैसे आप इस कैलेंडर वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर कैलेंडर ओपन हो जाएगा। इसके बाद गाइज यहाँ पर आप अपनी जो है डेट चूज़ कर पाओगे। तो सिंपली मैं इस कैलेंडर ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद जिस भी डेट पर आप जो है जर्नी करना चाहते हो सिंपली यहाँ पर आपको उस डेट को चूज़ करना है। तो फिलहाल यहाँ पर मैं 25 यहाँ पर जो है सेलेक्ट कर लेता हूँ। 25 जनवरी मैंने यहाँ पर चूज़ कर लिया है। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो है ये वाला ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। अगर आप जो है बाद में अपना ticket कैंसिल करते हो तो यहाँ पर आपको जो अपना जितना भी ticket का आपका प्राइस रहता है वो सारा कुछ आपका रिफंड हो जाता है। इसके लिए आपको जो है कुछ चार्ज रहता है, फिफ्टी रुपीज़ का आपको जो है चार्ज देना होता है। तो अगर आप इसे टिक करना चाहते हो तो यहाँ से आप टिक कर सकते हो, अदरवाइज़ यहाँ से आप इसे अनटिक भी कर सकते हो। फिलहाल यहाँ पर मैं इसे टिक कर लेता हूँ। अगर आप उसे चाहते हो कि आप जो है बाद में ticket को कैंसिल नहीं करना चाहते हो तो यहाँ से इसे आप अनटिक कर सकते हो।
इसके बाद सर्च ट्रेन वाले ऑप्शन पर जैसे आप क्लिक करोगे, इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपने जो भी जो है स्टेशन आपके आपने चूज़ करा है, जहाँ से जहाँ तक आपको सफ़र करना है उसके बीच में जितने भी ट्रेन है वो सभी ट्रेन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। और गाइस जिस भी ट्रेन में आपको ticket book करना है, यहाँ से आप ट्रेन नंबर देख सकते हो, ट्रेन का नेम देख सकते हो और यहाँ पर अपनी ticket की अवेलेबिलिटी यहाँ पर आप चेक कर सकते हो। आपको बहुत सारी ट्रेन देखने को मिल जाएगी। सो यहाँ पर आप देख सकते हो फर्स्ट वाली ट्रेन शो करिए, इसका नेम यहाँ पर और इसका नंबर आप देख सकते हो। इसके बाद इसका टाइमिंग देख सकते हो और जिस टाइम आपने जो भी स्टेशन चूज़ करा जहाँ से आप जर्नी स्टार्ट करना चाहते हो उस स्टेशन पर कब आएगी और इसके बाद कब तक आपको जो है आप जहाँ तक जाना चाहते हो वो किस टाइम पर आपको छोड़ेगी वो भी टाइमिंग आपको देख सकते हो। इसके बाद यहाँ पर नीचे की ओर आपको जो अलग अलग ट्रेन्स आपको देखने को मिल जाती है, जिस भी ट्रेन में आप जो है ticket अवेलेबिलिटी चेक कर सकते हो, जिस भी ट्रेन में ticket अवेलेबल है या फिर जिस भी ट्रेन में आपको जो है ticket book करना है यहाँ से आप उस ट्रेन को चूज़ कर सकते हो। फिलहाल आप देखते हो इस फर्स्ट वाली ट्रेन में यहाँ पर स्लीपर में यहाँ पर जो है ticket यहाँ पर अवेलेबल यहाँ पर शो करा है, ग्रीन में शो करा है यानी ticket अवेलेबल है। और इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो थर्ड एसी और सेकेंड एसी में यहाँ पर अभी वेटिंग लिस्ट में ticket तो यहाँ पर डब्ल्यू एल यहाँ पर शो कर रहा है। इसके बाद सेकंड वाली ट्रेन में आप देखते हो यहाँ पर जो है स्लीपर में ticket अवेलेबल है। इसके बाद यहाँ पर थ्री टीयर एसी में ticket अवेलेबल है। इसके बाद सेकंड एसी में भी यहाँ पर जो है ticket अवेलेबल है। तो यहाँ पर इस तरीके से आप जो अपने अकॉर्डिंग ticket book कर सकते हो, जिस भी क्लास जिस भी कोच में आपको ticket book करना है यहाँ से आप sleeper three tier AC two tier AC में यहाँ पर आप चूज़ कर सकते हो। तो फिलहाल गाइज यहाँ पर मैं फर्स्ट वाली ट्रेन में स्लीपर क्लास में यहाँ पर अपना ticket book करना चाहता हूँ तो सिंपली मैं स्लीपर वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर अलग अलग क्लास का आपको अलग अलग प्राइस देखने को मिल जाता है। यहाँ पर जैसे स्लीपर इस वाली ticket का जो है ट्वेंटी एट फाइव रुपीज़ यहाँ पर जो है ticket है, तो यहाँ पर इस तरीके से अपना ticket का प्राइस आप देख सकते हो। तो यहाँ पर मैं इस वाले ticket पर क्लिक कर लेता हूँ और जैसे ही मैंने स्लीपर पर क्लिक करा इसके बाद यहाँ पर नंबर से आपको लॉगिन करने का ऑप्शन मिलेगा। तो सिंपली गाइस आपको लॉगिन इंस्टेंटली पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा और यहाँ से आपका ओटीपी ऑटोमेटिकली डिटेक्ट हो जाएगा। इसके बाद सिंपली यहाँ से आपको जो है जिस भी ट्रेन में ticket book करना है सिंपली आपको जो है जैसे मुझे स्लीपर में टिक, ticket book करना है तो मैं स्लीपर पर क्लिक कर लेता हूँ। इसके बाद इस तरीके से जनरल कोटाज यहाँ पर शो करेगा। इसके बाद यहाँ पर आपको जो है जिस भी डेट पर आपको ticket book करना है वो डेट यहाँ पर आपको शो करेगी। उस डेट के आगे जो है बुक वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप बुक पर क्लिक करोगे इसके बाद यहाँ पर आपको irctc का यूज़र आईडी डालना पड़ेगा। तो यहाँ पर अगर आपने irctc का जो अकाउंट नहीं बनाया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से गाइज उस वीडियो को देख करके irctc का आप अकाउंट बना सकते हो। लेकिन अगर आपके ऑलरेडी आपने बना करके रखा है तो उसका यूज़र आईडी डालने के बाद आपको प्रोसीड ऑप्शन पर क्लिक करना है। सो गाइज यहाँ पर अपना जो है यूज़र आईडी डालने के बाद कुछ इस तरीके से नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर गाइज आप देख सकते हो आपको जो अपनी डिटेल्स आपको शो करेगी।
इसके बाद नीचे की ओर आपको अपने पैसेंजर डिटेल्स आपको डालने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पर गाइस आपको जो है सबसे पहले तो आपको अपना पैसेंजर डिटेल फिल करने के लिए सबसे पहले आपको जेंडर चूज़ करना है। तो मैंने यहाँ पर मेल जेंडर चूज़ कर लिया। इसके बाद आपको पैसेंजर का नेम आपको डालना है। इसके बाद उसकी एज आपको डालनी है। इसके बाद आपको बर्थ प्रेफरेंस आपको चूज़ कर लेने से एरो पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको lower berth, middle, upper, side lower, side upper, यहाँ पर लोअर, साइड लोअर और साइड अपर यहाँ पर आप चूज़ कर सकते हो। तो इस तरीके से आप अपने अकॉर्डिंग बर्थ चूज़ कर लेते कर सकते हो। उसके बाद गाइज नीचे की ओर आपको अपनी नेशनलिटी में आपको इंडिया चूज़ करना है। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर पैसेंजर का नेम और एज यहाँ पर डाल देता हूँ। तो गाइज मैंने यहाँ पर नेम डाल लिया, इसके बाद यहाँ पर एज डाल दिया, इसके बाद यहाँ पर बर्थ प्रेफरेंस चूज़ कर लिया, इसके बाद नेशनलिटी सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद सिंपली आपको सेव पर क्लिक करना और इस पर क्लिक करते ही आपकी पैसेंजर की डिटेल यहाँ पर ऐड हो जाएगी। सो यहाँ पर पैसेंजर डिटेल यहाँ पर एक ऐड हो चुकी है। इसके बाद अगर आपके साथ में कोई चाइल्ड है, बच्चा है, तो यहाँ पर उनकी आप डिटेल्स ऐड करना चाहते हो तो ऐड चाइल्ड पर क्लिक करके उस बच्चे के डिटेल्स आप डाल सकते हो और उनका भी यहाँ पर ticket बना सकते हो। इसके बाद गाइस ऐड एडल्ट पर क्लिक करने के बाद अगर आप आपके साथ में और भी पर्सन जो है ट्रैवल कर रहे हैं तो उनका भी अगर आप ticket निकालना चाहते हो तो यहाँ पर ऐड एडल्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर उनकी डिटेल्स भी यहाँ पर आप फिल कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर ऐड एडल्ट पर जैसे आप क्लिक करोगे इस तरीके से उनका नेम डालना है, एज डालनी है, बर्थ प्रेफरेंस और इंडिया सेलेक्ट करने के बाद सेव पर क्लिक करना है और यहाँ पर उनका भी यहाँ पर जो है पैसेंजर डिटेल्स ऐड हो जाएगा। तो फिलहाल यहाँ पर मैं एक ही ऐड करना चाहता हूँ तो मैंने यहाँ पर एक ऐड कर लिया है। इसके बाद यहाँ पर नीचे की ओर आपको जो है आपको अपना मोबाइल नंबर शो करेगा। इसके बाद यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी डालनी है। इसके बाद यहाँ पर आपको जो है नीचे की ओर आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो pay no charges when the ticket is cancel. तो यहाँ पर गाइज अगर आप इस वाले ऑप्शन को चूज़ करोगे तो जब भी आप बाद में ticket कैंसिल करोगे तो यहाँ पर आपका जितना भी ticket का प्राइस रहेगा वो सारा का सारा रिफंड हो जाएगा। लेकिन अगर आप इसे टिक नहीं करना चाहते तो यहाँ पर नो ऑप्शन को आप चूज़ कर सकते हो, क्योंकि इसके लिए आपका जो कुछ चार्जेस पे करना होता है पर पैसेंजर आपको जो पचास रुपये यहाँ पर एडवांस में आप पे करना पड़ता है। तो यहाँ पर आप एक्स्ट्रा पचास रुपये पे नहीं करना चाहते तो यहाँ से आप नो चूज़ कर सकते हो। फिलहाल मैंने टिक कर लिया है। इसके बाद आपको जो है प्रोसीड वाले ऑप्शन पर आपको सिंपली क्लिक करना है। यहाँ पर इंश्योरेंस का भी शो करा, अगर ये भी आप नहीं लेना चाहते तो यहाँ यहाँ पर इसे आप अनटिक कर सकते हो। और इस तरीके से आपको अपनी ईमेल आईडी डालने के बाद जैसे आप प्रोसीड ऑप्शन पर क्लिक करोगे, इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो है इस तरीके से यहाँ पर आपको irctc का यूज़र आईडी शो करेगा। इसके बाद आपको जो है irctc का पासवर्ड डालने का ऑप्शन शो करेगा। तो यहाँ पर आपको जो आई फॉरगॉट पासवर्ड या फिर I remember password का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आप पासवर्ड भूल गए तो फॉरगेट भी कर सकते हो। फिलहाल मुझे पता है तो मैं I remember पर क्लिक करता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो है कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपनी ticket की डिटेल्स शो करेगी, यहाँ पर प्राइस शो करेगी। इसके बाद जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करोगे, इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ टाइम वेट करना, आपका phonepe ओपन हो जाएगा। phonepe में इस तरीके से यहाँ पर जो है ticket का इस तरीके से डिटेल शो करेगा। इसके बाद आपको अपना अकाउंट चूज़ करना है, जिस भी अकाउंट से आप पेमेंट करना चाहते हो अपना अकाउंट चूज़ करने के बाद सिंपली आपको पे पर क्लिक करना है। और जैसे ही दोस्तों आप पे वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे, इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना यूपीआई पिन डालने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पर अपना यूपीआई पिन डालने के बाद जैसे आप टिक पर क्लिक करोगे, इसके बाद आपका जो है ticket कंफर्म हो जाएगा।
यानी इससे ticket कंफर्म हो जाएगा। इसके बाद गाइज आपको जो है अपना जो भी आपने IRCTC से अकाउंट बनाया होगा उस अकाउंट का आपको पासवर्ड डालने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको जो है अपने IRCTC ID का आपको पासवर्ड डालना है। इसके बाद नीचे जो कैप्चा शो करा है वो कैप्चा यहाँ पर आपको फिल कर लेना है। इसके बाद सबमिट ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद आपका ticket यहाँ पर जो है कंफर्म हो जाएगा और आपको इस तरीके से स्क्रीन पर ticket की डिटेल्स आपको शो हो जाएगी। और इसके बाद गाइज यहाँ पर आपका जो है ticket जिस भी क्लास में आपका जो है ticket बुक हुआ है वो इस तरीके से आप अपना जो है क्लास देख सकते हो। इसके बाद यहाँ पर आपका जो है ticket सीट नंबर आप देख सकते हो। इस तरीके से आपको जो है ट्रेन का टाइम वगैरह आपको शो हो जाएगा। तो गाइस कुछ इस तरीके से यहाँ पर यहाँ पर अपना जो है ticket का डिटेल्स आप देख सकते हो। यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक करके अपने ticket को आप डाउनलोड भी कर सकते हो। वैसे गाइस आपने जो भी ईमेल आईडी वहाँ पर डाला होगा उस ईमेल आईडी पर आपका जो है ticket की सारी डिटेल्स आपको ईमेल आईडी पर भी मिल जाएगी और आपके नंबर पर मैसेज भी आ जाएगा, जहां पर आपको ट्रेन आपको ट्रेन का जो है पीएनआर नंबर वगैरह यहाँ पर आपको शो हो जाएगा। अपनी ticket की सारी डिटेल्स आपको मैसेज पर भी मिल जाएगी। तो यहाँ पर मैं फिलहाल आपको जो है जीमेल पर दिखा लेता हूँ। सो यहाँ पर मैंने जीमेल ओपन कर लिया है और गाइज आप देख सकते हो मेरे जीमेल पर यहाँ पर जो है मैसेज आ चुका है, यहाँ पर जो है मेल आ चुका है और यहाँ पर इस तरीके से जो है ticket की डिटेल्स यहाँ पर शो करी है। तो मैंने ticket बुक किया, ट्रेन का ticket का पीएनआर नंबर यहाँ पर जो है शो करा है। इसके बाद यहाँ पर नीचे की ओर ट्रेन का नेम वगैरह और नंबर वगैरह शो करा है। इसके बाद यहाँ पर आपको बोर्डिंग टाइम और अराइवल टाइम यहाँ पर आपको शो हो जाएगा। इसके बाद नीचे की ओर आने के बाद आपको पैसेंजर डिटेल शो करेगी और आपका ticket जो भी रहेगा वो यहाँ पर किस क्लास में किस कोच में आपका ticket बुक हुआ है। तो यहाँ पर मेरा एस फाइव है। इसके बाद यहाँ पर सीट नंबर यहाँ पर शो करेगा, 48 सीट नंबर है। इसके बाद यहाँ पर इस तरीके से आप बर्थ वगैरह देख सकते हो। इसके बाद नीचे की ओर आने के बाद आपको अपनी ticket की प्राइस शो करेगी। इसके बाद इस तरीके से यहाँ पर जैसे आप नीचे की ओर आओगे तो यहाँ पर आपको पीडीएफ शो करेगा। इस पीडीएफ पर क्लिक करने के बाद आपका ticket आपको कंप्लीट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ से पीडीएफ चूज करके यहाँ पर अपना जो है पूरा ticket यहाँ पर आप देख सकते हो, व्यू कर सकते हो। और यहाँ पर इस तरीके से स्क्रीन पर आपको अपना ticket देखने को मिल जाएगा। थ्री डॉट पर क्लिक करके उसे आप गैलरी में सेव भी कर सकते हो। डाउनलोड पर क्लिक करके जो आपको गैलरी में मिल जाएगा। तो गाइस कुछ इस तरीके से बड़ी आसानी से आप phonepe से train ticket आप बुक कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा।